दोस्तो आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक ऐसे इंसान के बारे में जिस बंदे ने सरीर पर गुदबाये हैं सबसे ज़्यादा टेटू जिस बज़ा से इनका नाम की नीज बुक में दर्ज है जी हाँ दोस्तो हम बात कर रहा हैं लकी डाइमन डिच के बारे में ये जो जनाब आपको दिख रहे हैं ये कोई आम हती नहीं है पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा टेटू गुदबाने का किताब इस बंदे के नाम है जो न्यूजी लैंड में 1971 में पैदा हुए थे इनका बचपन का नाम ग्रेगडी पॉल मैकलरीन था बाद में इन्होंने अपना नाम बदल कर लकी डाइमन डिच किया यहां तकी लकी ने ना, कान, आख, गाल, अपनी पलको और कान के कई अंदरूनी हिस्सों में भी टेटू गुदबा रखे हैं और इसे गुदबाने में इन्हें कुल मिला कर 1000 घंटों से भी ज्यादा समय लगा इससे पहले जब यह 16 वर्सके थे तो यह एक सरकस में काम किया करते थे वो बताते हैं कि जब मैं बच्चा था तो मैं गिनीज बुक को देखकर सोचता था कि कितना अमेजिंग होता होगा अपना नाम इसमें दर्ज करवाना इनका कहना है कि अब काफी अच्छा लगता है गिनीज बुक में मेरा नाम दर्ज है और मुझे यंग लोग पहचानते हैं मेरे साथ फोटो की चबाना चाहते हैं